हाय एवरीवन, आज बनाएँगे coconut chutney, जिसको आप dosa और बड़ा samber किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। ये एक रॉ coconut है, जिसको इस तरह से मैं टैप कर दूँगी। टैप करने के बाद इसको तोड़ दूँगी। तोड़ने के बाद इसको छोटे छोटे पीसेस में ऐसे कट कर दिया है और इसका जो ब्राउन पार्ट है उसको सेपरेट कर देंगे। उससे क्या होगा, जो चटनी है मेरी पूरा वाइट बनेगा। और इसको इस मिक्सी के जार में पीसेंगे, बारीक पीसेंगे और इसमें देंगे दो हरी मिर्च और अदरक, एक टुकड़ा अदरक देंगे एक इंच का और दो हरी मिर्च। नमक और दही बाद में ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से पीसेंगे, पाँच मिनट तक आराम से पीसेंगे, फिर नमक ऐड करेंगे और इसमें दो बड़ा चम्मच दही ऐड करेंगे। ये जो चटनी ये मैं दही से बनाऊँगी और जो आप अगर टैमरिंड दे सकते हैं, टैमरिंड आपको पसंद है तो वो भी दे सकते हैं। खटाई इसमें एक दही से आ रहा है या तो आप टैमरिंड भी दे सकते हैं। अब इसको मैं तड़का दूँगी। तड़के में यूज करूँगी मस्टर्ड सीड, करी पत्ता और सूखी मिर्च, जो साउथ इंडियन तड़का होता है वो ऐड करना है। और रिफाइंड में ऐड बनाना है तड़का। उससे क्या होता है, रिफाइंड से इसका रंग जो है वाइट रहता है। अगर आप मस्टर्ड ऑयल से तड़का देते हैं तो थोड़ा सा इसका रंग चेंज हो जाता है चटनी का। इसमें एक चम्मच मैंने मस्टर्ड सीड दिया है जो सरसों होती है, और रेड मिर्च दिया है, सूखी मिर्च है, और करी पत्ता दे दूँगी इसमें। और तड़के को थोड़ा सा ठंडा करके ऐड, जब भी आप चटनी में ऐड करें थोड़ा सा ठंडा करके ऐड करें। बस मेरा जो coconut chutney है वो रेडी हो गया है। अब इस तड़के को अच्छे से मैं इस चटनी में मिक्स कर दूँगी। देखिए पूरा रेस्टोरेंट जैसा coconut chutney रेडी हो गया और इसका रंग भी देखिए पूरा वाइट है और इसमें करी पत्ता से ग्रीन आ रहा है। अभी मैं इसको dosa के साथ सर्व करूँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने सर्व किया है।